अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. जी क्या हाल चाल हैं? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो है जी गुड़ पर। आज हम गुड़ से बनाएंगे एक बहुत ही ज़बरदस्त सा वाइटनिंग facepack. जैसे कि आप सब जानते हैं कि गुड़ खाने के बेशुमार फ़ायदे हैं, इसी तरीके से गुड़ को हम अपने फेस पर इस्तेमाल करेंगे। फेस पर लगाने के भी गुड़ के बेशुमार फ़ायदे हैं। इस तरह से आपने गुड़ लेना है और उसे अच्छी तरह से पीस लेना है। गुड़ का हमने इस तरह से पाउडर बना लेना है। ये देखें जी, मैंने गुड़ को पीस लिया है और ये इतना ज़बरदस्त आपका facepack बनेगा, आपको किसी महंगे फेशियल की ज़रूरत नहीं रहेगी इसके इस्तेमाल से। एक बार के इस्तेमाल से ही आप लोग रिज़ल्ट देख के हैरान रह जाएंगे। अगर हैं आपके फेस पर किसी भी किस्म के दाग धब्बे, झुर्रियाँ, उन्हें ये facepack ख़त्म करेगा। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पर एक चमक आएगी और एकदम से आपका चेहरा वाइट लगेगा। एक बार के इस्तेमाल से ही आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो करना क्या है, आपने एक चम्मच भर के ये पिसा हुआ गुड़ लेना है। ठीक है जी, वीडियो को आप लोगों ने स्किप बिल्कुल नहीं करना, वीडियो को देखना है आपने एंड तक। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना है। एक चम्मच बड़ा आपने भर के पिसा हुआ गुड़ लेना है। ठीक है जी, अब हमने इसमें दूसरी चीज़ जो ऐड करनी है, सेम क्वांटिटी रखेंगे। ठीक है जी, अब हमने एक चम्मच भर के इसमें डालना है बेसन। जितना हमने गुड़ लिया उतना ही हम इसमें बेसन ऐड करेंगे और दोनों चीज़ों को हम मिक्स करेंगे ताकि इनमें गुठलियाँ ना बने, बिल्कुल स्मूथ सा हमारा पेस्ट बने जो इजीली हम अपने फेस पे अप्लाई कर सकें। आगे मैं बताऊंगी कि हमने इसे किस तरीके से लगाना है। अब इसमें हमने जो तीसरी चीज़ ऐड करनी है वो है मेरे पास यहाँ पे ये टमाटर का पेस्ट। ठीक है जी, हमने टमाटर आधा लेना है, उसे कद्दूकश कर लेना है। टमाटर का हमने छिलका नहीं डालना। एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। अब हम इसको एक स्मूथ सा पेस्ट बनाने के लिए ऐड करेंगे इसमें हम दूध। चाहें तो आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं, चाहें तो आप इसमें अर्के गुलाब भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर दूध डाल रही हूँ। ठीक है जी, और एक पेस्ट हमने बना लेना है। अगर तो ये आपका पेस्ट हो जाता है पतला तो आप इसमें बेसन थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं। ठीक है जी, हमने ऐसा पेस्ट बनाना है जो इजीली हम अपने फेस पे अप्लाई कर सकें। ये देखें, मुझे लग रहा था जैसे कि ये पेस्ट मेरा पतला हो गया है तो मैंने इसमें बेसन थोड़ा सा और ऐड किया है और ये आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा स्मूथ सा एक पेस्ट बन गया है।
अब आगे मैं आपको बताती हूँ कि हमने इसे किस तरीके से अप्लाई करना है। थोड़ी देर बना के हम इसे रख देंगे। उसके बाद हम अपने फेस की क्लिनजिंग करेंगे। क्लिनजिंग करने का तरीका मैं कई बार आप लोगों को बता सक बता चुकी हूँ, आप लोग मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। आपने क्या करना है, कच्चे दूध से या फिर आप दही से अपने फेस की क्लिनजिंग करेंगे। फेस को आपने साफ़ करना है, उसके बाद आपने facepack अपने फेस पे अप्लाई करना है। पूरे फेस पे आपने ये facepack लगाना है और उसके बाद आपने दो से तीन मिनट तक अपने फेस पे मसाज करना है। मसाज बिल्कुल हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में करेंगे। उसके बाद आपने थोड़ा सा ये पैक और लेना है और अपने पूरे फेस पे, अभी मैं दिखाती हूँ, इस तरीके से आपने ये पैक लेना है और जिस तरह मैं अपने हाथ पे पूरे पे फैलाऊंगी इस तरीके से आपने पूरे अपने फेस पे इसे फैला के बीस मिनट के लिए आपने छोड़ देना है। और इसका रिज़ल्ट मैं आपको दिखाऊंगी, इतना प्यारा इसका रिज़ल्ट मिलेगा एक बार के इस्तेमाल से ही। पार्लर से जैसे आप महंगे महंगे फेशियल करवाते हैं, सेम आपको वही रिज़ल्ट मिलेगा। आप लोग रिज़ल्ट देख के हैरान रह जाएंगे। नेक्स्ट इंशाल्लाह किसी वीडियो में मैं इसी गुड़ के साथ आप लोगों को एक वैक्स बनाना बताऊंगी जिसका रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त होगा। और मेरी एक रिक्वेस्ट है उन लोगों से जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, मेरी वीडियो को देख रहे हैं और उन्हें मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ लगी घंटी को भी बजा दें ताकि मेरी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। बीस मिनट हो गए हैं, अब मैं आपको वॉश करके दिखाती हूँ। ये देखें जी, मैंने अपने हैंड को वॉश कर लिया है। अब मैं इसे खुश्क करके आपको दिखाती हूँ इसका रिज़ल्ट। इतना प्यारा इसका रिज़ल्ट मिला है, एकदम से आप देखेंगे मेरे हाथ पे कितनी चमक आएगी, एकदम से वाइटनिंग इफ़ेक्ट होगा। ठीक है जी, जिस हाथ पे मैंने लगाया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी और जिस हाथ पे मैंने नहीं लगाया वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो रिज़ल्ट आप लोग देखिए, ये देखें जी, इस हाथ पे मैंने नहीं लगाया और उस हाथ पे मैंने लगाया है। तो इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत अच्छा मिला है। हफ्ते में आप चाहें तो ये दो बार भी पैक लगा सकते हैं, नहीं तो आप हफ्ते में एक बार भी ये पैक लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो like, comment, share and subscribe ज़रूर करना है। दुआओं में मुझे रखना है याद, अपना रखना है ढेर सारा ख्याल। इंशाल्लाह दोबारा एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।